Centralization and decentralization. Her organisation में जो Management है वो तीन लेवल में डिवाइडेड है। लेवल ऑफ Management आपने पढ़ा है, तो top management, middle management and lower management. Her level of management में अलग-अलग लेवल के कैटेगरी के एम्प्लॉयज़ होते हैं। जैसे टॉप Management में board of director, managing director, general manager. Middle management में branch manager, production manager, marketing manager, finance manager, personnel manager, यानी कि जो अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं उनके मैनेजर। और लोअर लेवल में जो फोरमैन होते हैं, ऑफिस सुपरिटेंडेंट्स होते हैं, सुपरवाइजर्स होते हैं, डिपार्टमेंटल हेड होते हैं, जो कि जो वर्कर होते हैं उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट में होते हैं। तो हर लेवल पर जो है अलग-अलग डिसीजन मेकिंग जो है वहाँ पर करने पड़ते हैं। यानी कि स्टेशनरी क्या मंगवाना है, कौन सी मशीनरी परचेज करनी है, एक्सपेंशन करना है, नया ब्रांच खोलना है, या फिर किस सप्लायर से जो रॉ मटेरियल परचेज करना है। तो बहुत टाइप के डिसीजन मेकिंग्स वहाँ पर करने होते हैं। तो जब किसी ऑर्गेनाइजेशन में जो डिसीजन मेकिंग है वो सिर्फ टॉप Management लेता है, याद रहे कि जब किसी ऑर्गेनाइजेशन में जो सभी डिसीजन मेकिंग है, चाहे वो स्टेशनरी मंगवाना हो, चाहे वो, अ, कौन से सप्लायर से रॉ मटेरियल मंगवाना है, कब मंगवाना है, किससे मंगवाना है, एक्सपेंशन करना है कि नहीं करना है, अगला ब्रांच कहाँ पर ओपन करना है, ये सारे के सारे डिसीजन मेकिंग सिर्फ टॉप Management के एम्प्लॉयज ही ले रहे हैं। यानी कि जो board of director, managing director या फिर जनरल मैनेजर हैं, वही वो डिसीजन मेकिंग ले रहे हैं। तो इसको कहते हैं Centralization, यानी कि केंद्रीकरण। यानी कि सुपरवाइजर जो एग्जैक्टली सुपरवाइजर को जो काम परफॉर्म करना है, जो चीज़ वर्कर सुपरवाइजर से पूछेंगे वो चीज़ भी सुपरवाइजर को पहले टॉप Management से पूछना पड़ता है, फिर उसके बाद सुपरवाइजर वर्कर को बताता है। तो यानी कि यहाँ पर क्या है, Centralization है कि जो भी चीज़ है टॉप Management है। वर्कर ने आया सुपरवाइजर से बोला कि क्या हम जो है ये स्टेशनरी परचेज करवा सकते हैं, तो सुपरवाइजर बोलता है नहीं, पहले मैं टॉप Management से पूछूँगा फिर मैं तुमको परमिशन दूँगा। तो ये Centralization कहलाता है। लेकिन वहीं पर वर्कर ने सुपरवाइजर से बोला कि सर ये स्टेशनरी चाहिए, और सुपरवाइजर ने वहाँ पर डिसीजन ले लिया कि हाँ ठीक है, आप इस स्टेशनरी जाकर परचेज कर सकते हैं। तो इसको कहते हैं Decentralization. जब डिसीजन मेकिंग जिसका जो काम है वो ले सकता है तो उसको Decentralization कहते हैं। यानी कि सिर्फ टॉप Management ही डिसीजन मेकिंग नहीं करेगा, मिडिल Management के जो डिफरेंट डिपार्टमेंट के हेड हैं उनका जो काम है वो अपने काम से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। लोअर Management के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो अपने काम को लेकर डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। तो इसको कहते हैं Decentralization. क्लियर। आप अपने स्कूल या फिर कॉलेज का भी वहाँ पर एग्जाम्पल देख सकते हैं कि वहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे डिसीजन मेकिंग जो कि आपके फैकल्टी या फिर जो टीचर्स हैं वही खुद ले लेते हैं। वहीं पर कुछ ऐसे डिसीजन मेकिंग होते हैं जो कि आपके, जिसके लिए आपको प्रिंसिपल के पास जाना पड़ता है, फिर डायरेक्टर के पास जाना पड़ता है। वहीं पर कुछ ऐसे डिसीजन मेकिंग होते हैं जिसके लिए आपको चेयरमैन के पास जाना पड़ता है। जैसे कि आपको कल के लिए छुट्टी चाहिए तो आपके टीचर्स जो फैकल्टी होती है वो भी आपको अलाउ कर देते हैं, वहाँ पर वो डिसीजन मेकिंग ले सकते हैं कि आपको जो है एक दिन की छुट्टी है चाहिए तो वो अलाउ कर देते हैं। वहीं पर अगर, अगर आपको हफ्ते भर की छुट्टी चाहिए तो वहाँ पर आपको प्रिंसिपल के या फिर डायरेक्टर के साइन करवाने पड़ते हैं। यानी कि अब डिसीजन मेकिंग कहाँ चलेगी, डायरेक्टर के पास चलेगी। वहीं पर अगर आपको जो है फीस में रिडक्शन करवाना है कि आपको फीस में छूट चाहिए तो उस केस में जो डिसीजन मेकिंग होती है वो चेयरमैन, कॉलेज के चेयरमैन के पास होती है। तो यानी कि अलग अलग लेवल पर अलग अलग एक्टिविटीज़ के लिए डिसीजन मेकिंग होता है, तो वो Decentralization है। लेकिन अब आपको एक दिन की छुट्टी चाहिए और उस एक दिन की छुट्टी के लिए भी आपको पहले टीचर से साइन करवाना है, फिर प्रिंसिपल से साइन करवाना है, फिर चेयरमैन से साइन करवाना है। तो ये जो है ये Centralization हो गया, यानी कि यहाँ पर जो फाइनल डिसीजन मेकिंग किसके अंदर है, वो चेयरमैन के हाथ है कि आपको एक दिन की छुट्टी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो ये Centralization हो गया कि हर छोटी से छोटी बात के लिए भी आपको जो है टॉप Management पे जाना पड़ रहा है। क्लियर। वहीं पर Decentralization क्या हो गया कि कुछ चीज़ें हैं जिसके लिए आपको जो है लोअर लेवल पे ही सॉल्व हो जाएंगी, कुछ चीज़ें हैं जिसको आपको मिडिल लेवल पे जाना होगा, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके लिए डिसीजन मेकिंग टॉप लेवल पे होंगी। तो जब all decisions making only at top level, यानी कि सभी डिसीजन मेकिंग जो है वो सिर्फ टॉप लेवल पे होता है, तो उसको Centralization कहते हैं। और जब हर लेवल के एम्प्लॉयज़, हर लेवल ऑफ Management के एम्प्लॉयज़ अपने अपने वर्क से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग ले सकते हैं, तो उसको Decentralization कहते हैं। क्लियर। यानी कि सुपरवाइजर अपने से अपने वर्क से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग ले सकता है, उसको टॉप मैनेजर से पूछने की जरूरत नहीं है। डिपार्टमेंटल हेड है वो अपने डिपार्टमेंट से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग ले सकता है, उसको टॉप Management या फिर मिडिल Management को पूछने की जरूरत नहीं है। हालांकि कम्युनिकेशन करना पड़ेगा कि उन्होंने ये डिसीजन मेकिंग लिया है, लेकिन परमिशन लेने की बार बार वहाँ पर उनको जरूरत नहीं पड़ती है कि नहीं जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोलेंगे वही होगा, नहीं, वहाँ पर अगर उनको लगता है तो वो खुद डिसीजन मेकिंग वहाँ पर ले सकते हैं। क्लियर। तो जब भी कोई भी डिसीजन मेकिंग सिर्फ टॉप Management लेगा, पूरे ऑर्गेनाइजेशन में जो भी वर्किंग होनी है उससे रिलेटेड डिसीजन मेकिंग सिर्फ टॉप Management लेगा तो Centralization, और अगर जिस भी डिपार्टमेंट का जिस भी सुपरवाइजर का वो काम है वो डिसीजन मेकिंग वहां पर ले सकता है तो उसको कहते हैं Decentralization. Clear. So when decision making authority is retained by higher management level an organisation is centralise. जब जो डिसीजन मेकिंग होती है वो सिर्फ हायर Management के लेवल के एम्प्लॉयज़ के पास ही होती है ऑर्गेनाइजेशन में, तो वो ऑर्गेनाइजेशन सेंट्रलाइज होता है। और वहीं पर जब ये डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी जो है ये डेलीगेट होती है, यानी कि ट्रांसफर होती है हर लेवल के एम्प्लॉय को, तो उसको कहते हैं डिसेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन। क्लियर। तो सेंट्रलाइज्ड यानी कि केंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइज यानी कि विकेंद्रीकरण, या सेंट्रलाइज यानी कि एक ही जगह से डिसीजन मेकिंग होगा, डिसेंट्रलाइज यानी कि अलग-अलग डिपार्टमेंट के लोग जो है वो अपने डिपार्टमेंट से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पर याद रखना है कि कुछ इंपॉर्टेंट जो डिसीजन मेकिंग होंगे, यानी कि जैसे कि ब्रांच, नया ब्रांच ओपन करना है, तो ये इंपॉर्टेंट डिसीजन है और ये वाइडर डिसीजन है, तो इसको जो है टॉप Management ही लेगा। लेकिन हाँ कि फाइनेंस डिपार्टमेंट में अकाउंटिंग में टैली यूज़ करनी है, टैली का कौन सा वर्जन यूज़ करना है, ये एक फाइनेंशियल मैनेजर जो है, फाइनेंस मैनेजर जो है वो वहाँ पर डिसीजन मेकिंग ले सकता है। सुपरवाइजर किसी एम्प्लॉय को जल्दी छुट्टी देनी है या फिर स्टेशनरी मंगवाना है तो सुपरवाइजर वहाँ पर डिसीजन मेकिंग ले सकता है, तो इसको Decentralization कहते हैं। लेकिन अगर एक एम्प्लॉय को आज जल्दी जाना है तो पहले टॉप मैनेजर से पूछा जाएगा, उसके बाद ही जो है परमिशन दिया जाएगा, तो वो Decentralization, वो Centralization हुआ। क्लियर। तो Centralization यानी कि जब डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी सिर्फ हायर Management के पास होती है, और Decentralization यानी कि जब डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी वो डेलीगेट होती है डिफरेंट लेवल पे, और टॉप Management, मिडिल Management और लोअर लेवल के जो मैनेजर्स होते हैं वो भी डिसीजन मेकिंग वहाँ पर कर सकते हैं, तो उसको हम डिसेंट्रलाइज्ड कहते हैं। तो an organisation can never be completely centralise और decentralised, every organisation will be characterised by both centralisation and decentralisation. यानी कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कंप्लीटली सेंट्रलाइज या डिसेंट्रलाइज नहीं हो सकता है, उनको जो है बैलेंस बनाना पड़ेगा। कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस वो सेंट्रलाइज ही होंगे, वो सिर्फ टॉप Management ही ले पाएगा। वहीं पर कुछ जो डिपार्टमेंट से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग होती है वो डिपार्टमेंट के जो हेड है वो ले सकते हैं, और जो सुपरवाइजर से रिलेटेड है वो सुपरवाइजर ले सकते हैं। तो यानी कि कंप्लीटली सेंट्रलाइज भी नहीं होगा और कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज भी नहीं होगा। क्लियर? तो अकॉर्डिंग टू लुइस एलन, इन्होंने क्या कहा कि decentralisation refers to systematic effort to delegate to the lowest level all authority except that which can be exercised at central point. तो Decentralization का मतलब क्या हो गया कि जब ऑर्गेनाइजेशन में जो डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है उसको लोएस्ट लेवल तक आप डेलीगेट करते हो, ट्रांसफर करते हो कि जो आपके ऑर्गेनाइजेशन में जो लोअर लेवल के एम्प्लॉयज़ हैं वो भी डिसीजन मेकिंग ले सकते हैं उनके काम से रिलेटेड जो भी है, तो उसको Decentralization कहा जाता है। क्लियर? लेकिन याद रहे कि except that which can be exercised at central point, यानी कि सभी डिसीजन मेकिंग नहीं ले सकते हैं, वहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग है जो कि सिर्फ सेंट्रल लेवल पे, यानी कि सिर्फ टॉप मैनेजमेंट के लोग ही वहाँ पर ले सकते हैं। क्लियर? तो Decentralization का मतलब कि जब आप decision making authority lower level के एम्प्लॉय को भी दे देते हो, जाओ ठीक है जो तुम्हें सही लगता है वो तुम कर लेना, तो दैट इज Decentralization. लेकिन अब वहीं पर Centralization क्या होगा कि नहीं, तुम अपनी मर्जी से कैसे कर लिए, तुमको पहले मुझसे पूछना चाहिए था, तो Centralization. क्लियर? तो वहाँ पर आपने डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी किसी और को नहीं दी, सब अपने पास ही रखी है, कुछ भी डिसीजन होगा पहले आपसे पूछा जाएगा, आप बताओगे तब वो सामने वाला करेगा, तो दैट इज Centralization. तो according to Henri Fayol, everything which goes to increase the importance of a subordinate role is decentralization. यानी कि जब आपके सबॉर्डिनेट का रोल इंक्रीज हो रहा है, उसकी इंपॉर्टेंस इंक्रीज हो रही है, तो उसको Decentralization कहते हैं। क्यों? क्योंकि अब जो आपने आपका सबॉर्डिनेट है वो भी डिसीजन मेकिंग ले सकता है। भाई Decentralization में आप क्या करते हो, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी करते हो, तो वहां पर क्या है कि जो आपका सबॉर्डिनेट है, जो लोअर लेवल के एम्प्लॉयज हैं, वो भी डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, तो उनकी इंपॉर्टेंस भी क्या होगी, बढ़ेगी। वरना नॉर्मली वर्कर को क्या लगता है कि वर्कर को लगता है कि सुपरवाइजर से क्या ही पूछे, उनके पास तो कोई अथॉरिटी नहीं है, सीधे चलते हैं टॉप मैनेजमेंट के पास, तो सुपरवाइजर की वहां पर इंपॉर्टेंस कम हो जाती है। लेकिन अगर आप Decentralization करते हो, सुपरवाइजर भी वहां पर डिसीजन मेकिंग ले सकता है, तो इस केस में सुपरवाइजर की इंपॉर्टेंस ऑर्गेनाइजेशन में बढ़ेगी और वर्कर को लगेगा हाँ कि सुपरवाइजर भी वहां पर इंपॉर्टेंट है, वो भी डिसीजन मेकिंग लेता है। क्लियर? और everything that goes to reduce it is centralisation. और जहां पर जो है सुपरवाइजर की वैल्यू नहीं होगी, जहां पर सबॉर्डिनेट की इंपॉर्टेंस कम होगी, उसको Centralization कहते हैं। जैसे कि सुपरवाइजर कोई डिसीजन मेकिंग ले ही नहीं सकता है, तो इनसे बात करना बेकार है, सीधे चलते हैं टॉप मैनेजमेंट के बाद। वहां पर सुपरवाइजर की जो वहां पर वैल्यू है, जो रोल है, वो इंपॉर्टेंस है, वो डिक्रीज हो जाती है। तो Centralization में सबॉर्डिनेट की इंपॉर्टेंस कम होती है और Decentralization में सबॉर्डिनेट्स की इंपॉर्टेंस इंक्रीज होती है। तो ये हेनरी फेयोल के अकॉर्डिंग है और ये जनरली चीज़ भी है कि बट ऑब्वियस सी बात है कि अगर किसी के पास अथॉरिटी होगी तो उसकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, किसी के पास अथॉरिटी नहीं होगी तो उसकी इंपॉर्टेंस नहीं रहती है वहाँ पर। क्लियर? तो इंपॉर्टेंस ऑफ Decentralization की बात कर लें तो सबसे पहली चीज़ कि डेवलप इनिशिएटिव अमाउंग सबॉर्डिनेट। भाई जब सबॉर्डिनेट को आप वहाँ पर अथॉरिटी दोगे कि वो डिसीजन मेकिंग ले सकता है, तो अब वो क्या करेगा, वो इनिशिएट करेगा, वो जो है एक्टिव होगा और जो है सही तरीके से डिसीजन मेकिंग लेगा। When lower manager level are given freedom to take their own decisions, They learn to depend on their own judgement. अब क्या होगा कि वो खुद इनिशिएट करेंगे, खुद जो है पहले से ही तैयार हो जाएंगे कि हाँ मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। Clear. Develop managerial talent for the future. अब यहाँ पर क्या है कि अब आपने सबॉर्डिनेट को जो है वहाँ पर फ्रीडम दे दी है कि हाँ वो डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, तो इससे क्या होगा, उनके अंदर भी मैनेजरियल टैलेंट आएगा और फिर इन फ्यूचर अगर आपको कभी टॉप Management पे किसी एम्प्लॉय की रिक्वायरमेंट होगी तो आप उस एम्प्लॉय को जिसको आपने, अ, वहाँ पर डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी दी थी उसको जो है वहाँ पर यूज कर सकते हो। तो gives them a chance to prove their abilities and creates a reservoir of qualified manpower who can be considered to fill up more challenging positions through promotion. तो कभी अगर इन फ्यूचर आपको जो है टॉप Management या मिडिल Management में एम्प्लॉय की जरूरत पड़ती है तो आप लोअर लेवल के Management के एम्प्लॉय को जिसको आपने फ्रीडम दे रखी थी, जिसको आपने वहाँ पर डिसीजन मेकिंग जो है वहाँ पर अथॉरिटी दे रखी थी, तो उसको आप इन फ्यूचर जो है उसको यूज़ कर सकते हो, प्रमोट करके मिडिल Management या फिर टॉप Management पे लेके जा सकते हो। ये कब होगा, जब आप उसकी एबिलिटी और उसकी जो है स्किल्स को जानते हो और उसकी एबिलिटी उसकी स्किल्स को जानने के लिए उसको आपको जो है वहाँ पर अथॉरिटी देनी पड़ेगी। क्लियर। नेक्स्ट है क्विक डिसीजन मेकिंग। भाई यहाँ पर आसानी से और बहुत जल्दी से डिसीजन मेकिंग हो सकती है अगर आप डेलीगेशन करते हो या Decentralization करते हो। कैसे कि भाई Decentralization किया है, सुपरवाइजर भी डिसीजन मेकिंग ले सकता है, तो छोटे मोटे जो भी टास्क होंगे उसको, उसके लिए वर्कर को सुपरवाइजर से परमिशन लेनी है, सुपरवाइजर वहाँ पर डिसीजन मेकिंग लेगा और वहाँ पर काम जल्दी हो जाएगा। लेकिन अगर Decentralization नहीं होगा तो वर्कर पहले सुपरवाइजर से पूछेगा, सुपरवाइजर अपने ऊपर वाले बॉस से पूछेगा, वो बॉस जो है टॉप Management पे जाएगा, टॉप Management जब परमिशन देगा उसके बाद फिर वो जो है मिडिल Management के पास आएगा वो परमिशन, फिर सुपरवाइजर के पास परमिशन आएगा, फिर सुपरवाइजर वर्कर को बताएगा। तो यहाँ पर डिसीजन मेकिंग क्विक नहीं होगी, यहाँ पर टाइम टेकिंग होगी अगर Centralization होगा। लेकिन अगर Decentralization होगा तो क्विक डिसीजन मेकिंग होगी। वर्कर ने कुछ प्रॉब्लम आई, सुपरवाइजर के पास गए, सुपरवाइजर ने वहां पर डिसीजन ले लिया, तो क्विक डिसीजन मेकिंग Decentralization के केस में। रिलीफ टू टॉप Management, यहाँ पर बट ऑब्वियस बात है कि अब हर छोटी छोटी बात के लिए आपको टॉप Management के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर Decentralization है। जो सुपरवाइजर है, जो उसको मैनेज कर रहा है, जो हेड है, जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, वही वहां पर डिसीजन मेकिंग लेके जो है कॉम को सॉल्व कर सकता है, प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। तो relief to top Management, top Management को जो है यहाँ पर आसान हो जाएगा। अब वो जो है जो इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग से उस पर ही फोकस कर सकते हैं। डेली डिसीजन मेकिंग, जो डेली टास्क है उसके लिए डिसीजन मेकिंग के लिए टॉप Management के पास आपको जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरीके से फैसिलिटेट ग्रोथ, भाई बट ऑब्वियस बात है कि जब हर डिपार्टमेंट अपना अपना काम अच्छे से परफॉर्म कर रहा होगा और सही तरीके से परफॉर्म कर रहा होगा, और देखिए सुपरवाइजर को एग्जैक्टली पता है कि वर्कर्स को कैसे डील करना है। अब वर्कर की प्रॉब्लम को लेकर टॉप Management के पास जाओगे तो टॉप Management उतने अच्छे से डिसीजन मेकिंग नहीं कर पाएगा, क्योंकि सुपरवाइजर डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में है वर्कर से, तो सुपरवाइजर सही डिसीजन मेकिंग ले सकता है। तो अगर आप Decentralization करोगे तो जो जिसका काम होगा उससे रिलेटेड वो सही डिसीजन मेकिंग लेगा, तो इससे ग्रोथ भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। Allows to function in a manner best suited to their department and foster a sense of competition amongst the department. Clear. तो ये Decentralization का जो है यहाँ पर इंपॉर्टेंस है, बेनिफिट है कि इनिशिएटिव जो है सबॉर्डिनेट के अंदर डेवलप होगा, टैलेंट जो है मैनेजर टैलेंट आप फ्यूचर के लिए डेवलप करते हो, क्विक डिसीजन मेकिंग होगा, टॉप Management को वहाँ पर जो है वर्कलोड कम होगा और ग्रोथ ऑर्गेनाइजेशन का डिपार्टमेंट का वहाँ पर होगा। तो ये इंपॉर्टेंस ऑफ Decentralization. तो wish you all the best, keep watching.